हेलो गाइस, कैसे हो यार? I hope कि सब ठीक ठाक होगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ anxiety में जो नींद की प्रॉब्लम होती है उसके बारे में। अगर आपको anxiety है तो आपको कभी ना कभी नींद की प्रॉब्लम ज़रूर हुई होगी। देखो, आपको जब से anxiety स्टार्ट होती है उस टाइम से जब तक आपकी anxiety चलती है उसमें बहुत ज़्यादा नींद की प्रॉब्लम होती है। स्टार्टिंग में ये सबसे ज़्यादा होती है, उसके बाद फिर धीरे धीरे जैसे आप anxiety को समझ जाते हो ये धीरे धीरे कम हो जाता है। उसके बाद फिर से आपको प्रॉब्लम कभी ना कभी देखने को मिलती है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको पूरा बताऊंगा कि मुझे कैसे कैसे किस किस पीरियड में कैसे कैसे कौन कौन से स्टेजेस में मेरे को जो नींद की प्रॉब्लम है वो हुई थी और मैंने इसको पूरी तरीके से कैसे ठीक किया, मैं आपको टोटल पॉइंट टू पॉइंट बताऊँगा। उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये वीडियो बहुत दिन बाद बना रहा हूँ क्योंकि मुझे इतना टाइम नहीं मिल रहा था, क्योंकि मेरे मैसेज चल रहे थे, उसके बाद फिर मेरा थोड़ा काम भी चल रहा था और घर में काम चल रहा था, तो इसके वजह से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था। तो यार चलो वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो यार सबसे पहले मैं बात बताता हूँ अपनी कि जब मुझे anxiety हुई थी तो मुझे कैसी नींद की प्रॉब्लम हुई थी। तो यार स्टार्टिंग में मैं आपको शायद मैंने एक वीडियो में और कवर किया है कि जब मुझे anxiety हुई थी उस टाइम सबसे पहले ना कुछ दिन तक मुझे नींद बिल्कुल नहीं आता था, बिल्कुल मतलब 8-10 दिन तक नींद आता ही नहीं था। मतलब कि अगर रात में सोने के लिए मैं जाता था तो मेरा आँख खुला खुला रहता था, अगर मैं आँख बंद भी कर लेता हूँ तो नींद आती नहीं थी। फिर 10 मिनट बाद 15 मिनट बाद मैं अपने आँख को खोल लेता था। अब यही चीज़ें होती है, कुछ दिन चलती गई चलती गई। फिर मैं गया doctor के पास, doctor के पास गया तो मैंने आपको बताया था कि मैंने एक मंथ तक जो है नींद की मेडिसिन ली थी। उसके बाद मुझे नींद आना स्टार्ट हुआ था। लेकिन जैसे ही मैंने नींद की मेडिसिन को छोड़ा उसके बाद क्या हुआ कि मेरी नींद आना बंद हो गया। और मेडिसिन को मैंने गलत तरीके से छोड़ा था, मैंने डायरेक्ट छोड़ दिया था। ये मैंने आपको पहले ही बताया कि मेडिसिन मैंने जो है वो गलत तरीके से छोड़ा। अगर आपको anxiety है तो आप कभी भी सडनली मेडिसिन मत छोड़ना। मैं आपको बताता हूँ आप मेडिसिन छोड़ सकते हो, बट ऐसा है ना कि आप अपने doctor से सजेशन ले लो। मैंने पहले वीडियो में यही बताया है, अपने doctor सजेशन ले लो कि हाँ यार मेरी anxiety कम हो रही है तो अब मैं कैसे एक नेचुरल डाइट पे शिफ्ट हूँ और मैं अपने मेडिसिन को कैसे कम करूँ। तो इसका जो आप है सजेशन जो है वो आप doctor से ले सकते हो। उसके बाद क्या हुआ था कि जब मैंने मेडिसिन छोड़ा तो मुझे मतलब नींद बिल्कुल आती ही नहीं थी। उसके बाद थोड़े दिन बाद आप बोल सकते हो कि हाँ यार 10-15 दिन बाद ऐसे नहीं चलता था। मतलब ऐसा होता था ना, अगर मैं सोता भी था, अगर मान के चलो मेरी आंख बंद हो गई, रात में मैं सोया, अगर 10 मिनट के लिए नींद भी आ गया, फिर भी ऐसा होता था अगर मैं सुबह उठता था, आ, मतलब सो के मैं अगर सुबह उठता था, अगर मान चलो नींद आ भी गया कुछ देर के लिए, 1 घंटे 2 घंटे के लिए, तो अगर मैं सुबह उठता था ऐसा लगता था नहीं यार मैं सोया ही नहीं हूँ बिल्कुल, है ना, मैं बिल्कुल फ्रेश फील उस टाइम नहीं करता था। दूसरा ऐसा होता था, मतलब आपको भी ऐसा होता होगा कि आपके माइंड में थॉट्स बैक टू बैक चलते हैं नींद में भी। मतलब अगर आप सोए हुए हो फिर भी आपके माइंड में जो थॉट्स है वो बैक टू बैक चल रहे हैं, बैक टू बैक चल रहे हैं, तो ये इंसान को बहुत ज़्यादा परेशान करता है। तीसरा क्या होता है कि अगर आपको anxiety है तो आपके आसपास में अगर कोई एक्टिविटीज़ हो रही है, जैसे कि आपके अगल बगल में कोई खटपुट मतलब कुछ भी कर रहा है, है ना, तो उसकी आवाज़ आपके कानों में सुनाई दोगी, मतलब कि आपको नींद गहरी नहीं आएगी। तो ये तीन तरह की प्रॉब्लम मुझे हुई थी anxiety में। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसको मैंने ठीक कैसे किया था, आप इसको कैसे ठीक कर सकते हो। बेसिकली मैंने 3-4 पॉइंट पे काम किया था।
सबसे पहला पॉइंट है योगा मेडिटेशन। योगा मेडिटेशन में दो योगा बताता हूँ आपको, एक है अनुलोम विलोम, दूसरा है भ्रामरी, ठीक है। अनुलोम विलोम और भ्रामरी, इस दोनों को अगर आप करते हो तो आप लिख लो ना, आप 10-15 दिन अगर आप बैक टू बैक इस चीज़ को करते हो, थोड़ा ध्यान देते हो। देखो योगा ना आपको मतलब थोड़ा अच्छे से करना होता है, ऐसा नहीं है कि आपने एक दिन किया फिर छोड़ दिया, एक दिन किया फिर छोड़ दिया। मतलब ऐसा है अगर आप कुछ ठीक, मतलब अगर आप कुछ भी ठीक करना है ना तो उसके लिए आपको डेडिकेशन होना बहुत ज़रूरी है। तो एक तो हो गया योगा, योगा मैंने किया था, उससे मुझे इंप्रूवमेंट हुई थी। दूसरा क्या होता है कि दूसरा अगर आप मतलब देखो मेरे केस में अगर मैं बताता हूँ ना, मेरे केसेस में अश्वगंधा ने बहुत अच्छा काम किया था। अगर आपके सारे रिपोर्ट नॉर्मल है, अगर आपके बीपी बिल्कुल नॉर्मल रहती है, तो फिर आप अश्वगंधा ले सकते हो। अश्वगंधा मेरे केस में बिल्कुल अल्टीमेट आप बोल सकते हो ना, बहुत अच्छा काम किया था। तीसरा क्या है कि अगर आप रात में सोने के लिए जाते हो, अगर आप सोने के लिए जा रहे हो तो एक चीज़ आप एनी टाइम याद रखो कि अगर आप जब भी सो रहे हो तो आपके जो लाइट जब आपकी रूम को ऑफ हो जाती है ना, तो उसके बाद आप फ़ोन यूज़ मत करो। मतलब ऐसा है कि आपका माइंड जो है ना वो कंफ्यूज करती रहती है। जैसे हम जैसे हम सोने के लिए जाते हैं रात को तो हमारे माइंड में एक स्लीप हार्मोन होता है मेलाटोनिन, वो रिलीज़ होता है। बट ऐसा होता है ना कि जैसे ही अभी हम फ़ोन चलाने लगते हैं और हमारे पीछे से कोई लाइट नहीं आ रही है, जैसे कि हमारे फ़ोन के पीछे से कोई लाइट आ रही है, जैसे मान के चलो लाइट जला हुआ है, तो हमारा माइंड जो उतना कंफ्यूज नहीं होती है। लेकिन जैसे ही हमारा लाइट ऑफ रहता है रूम का, तो हमारा माइंड उस टाइम में कंफ्यूज होता है। कंफ्यूज होता है तो हमारा माइंड ऐसा सोचता है कि नहीं यार अभी दिन ही है, तो वो जो मेलाटोनिन रिलीज होने का प्रोसेस है वो थोड़ा ना गलत तरीके से हो जाता है। तो इस बातों का आप ध्यान रखो कि आप फ़ोन तभी चलाओ जब आपका रूम का लाइट ऑन रहे, और जैसे ही आपका रूम का लाइट ऑफ हुआ तो आप ना इसको बंद कर दो। मुझे पहले आदत थी मैं ब्लैंकेट के अंदर घुस के फ़ोन चलाता था, लेकिन जैसे ही मुझे anxiety हुई तो मैंने इस सब चीज़ों को कम किया, ठीक है। उसके बाद जैसे ही आप इस चीज़ को करने लगोगे तो अपने आप आपकी जो नींद की प्रॉब्लम है वो इम्प्रूवमेंट होगी, है ना। चौथा पॉइंट है अपने anxiety को मैनेज करना। ये सबसे बड़ा पॉइंट है। मतलब कि आप जो है ना एक डाउट के साइकिल को बहुत देर तक नहीं चलने दो। अगर आप डाउट, जो आपके डाउट होते हैं ना उसको आप क्लियर करते जाते हो तो आपकी जो anxiety है वो बहुत जल्दी कम होगी। और आपकी anxiety, और जैसे ही आपकी anxiety कम होती है तो आपकी नींद की प्रॉब्लम जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो यार, तो यार आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आप इस सब चीज़ों को फॉलो करते हो जो मैंने आपको अभी बताया है तो आपको डेफिनेटली इंप्रूवमेंट मिलेगी। बट यही है कि आपको थोड़ा सही से करना पड़ेगा, एक डेडिकेशन के साथ करना पड़ेगा, बाकी सब अपने आप ठीक हो जाएगा। तो यार ये वीडियो मैंने एक कट में बना दिया है पूरा, कहीं कट नहीं लिया मैंने, तो कहीं कहीं मैं कुछ भूल जाता हूँ तो फिर उसको याद भी करता हूँ वीडियो में, तो थोड़ा उस पर ध्यान मत देना, ठीक है। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, चलो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।